हमारे कई स्टूडेंट्स न्यू education policy से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानना चाहते थे तो अगर आप भी जानना चाहते हो न्यू education policy से रिलेटेड इंफॉर्मेशन डिटेल में तो हमें कमेंट में कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। हम आपको डिटेल में फुल न्यू एजुकेशन पॉलिसीज़ के बारे में बताएँगे। यहाँ पर हम उसका एक बार ब्रीफ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि न्यू education policy 2020 के अंडर आखिर है क्या। इसको लागू करने के मामले में कर्नाटक ने ये लागू कर दिया है, सबसे पहला राज्य बना है और और राज्य के सामने इन्होंने अपना क्या है एग्जाम्पल प्रेजेंट किया है कि कर्नाटक में सबसे पहले क्या किया है, न्यू education policy को लागू करने लागू करने के बारे में डिसीजन लिया है। इसी के साथ कर्नाटक एनईपी के कार्यान्वयन में एक प्रयोगशाला बन गया है। तो देखो वैसे तो हमारा channel commerce से रिलेटेड है, बट हम जो इन्फॉर्मेशन सभी के लिए ज़रूरी है वो इन्फॉर्मेशन ज़रूर जानते हैं, डालते हैं, क्योंकि जो commerce स्टूडेंट्स हैं या फिर कोई भी स्ट्रीम से हैं उन्हें न्यू education policy से रिलेटेड डिटेल में इंफॉर्मेशन ज़रूर पता होनी चाहिए कि आखिर न्यू education policy जिसके बारे में हम 2020 से सुनते आ रहे हैं आखिर है क्या। तो न्यू education policy को मंडे को इसे कर्नाटक ने आधिकारिक तौर पर इसको क्या कर लिया गया है, लागू कर लिया गया है और ये इम्प्लीमेंट करने वाला देश का जो पहला राज्य बन गया है जिन्होंने एक एग्जाम्पल प्रेजेंट किया है। इसमें न्यू एजुकेशन पॉलिसीज़ में इसको इम्प्लीमेंट करने के बाद अगर ये फुल इम्प्लीमेंट होता है तो ये हमारे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा, क्योंकि इसमें फुल डिजिटलाइजेशन के बारे में कहा गया है। उसके साथ साथ ये कहा गया है कि जो बच्चों का जो बैग का जो उनका बस्ते का जो बोझ है उसको कम करने की कोशिश की गई है। उसके साथ साथ इसमें ये भी कहा गया है कि जो आंगनवाड़ी केंद्र है उनको प्ले स्कूल में कन्वर्ट किया जाए, ताकि जो बच्चे की जो प्री स्कूल्स की जो उनको मिलनी चाहिए वो वहीं से मिल सके। इसके साथ साथ इसमें एजुकेशन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया गया है और बच्चे को जिस चीज़ में इंटरेस्ट है वो स्टूडेंट्स उसी सब्जेक्ट्स को पढ़ सकते हैं। जैसे पहले कम्बिनेशन वगैरह होता था, ऐसा कुछ नहीं होगा। उसकी एबिलिटी के अकॉर्डिंग, उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग वो उसमें चेंज कर सकेंगे और महीने में नौ या दस दिन बैगलेस डे होगा, जिससे बच्चों का बोझ कम हो सकेगा। प्ले स्कूल ओपन होंगे। इसके साथ साथ बहुत सारी प्लानिंग इसके अंदर की गई है। तो अगर आप जानना चाहते हो डिटेल में तो हमें कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। और ये क्वेश्चंस जो है कि न्यू education policy को लागू करने वाला सबसे पहला देश कौन सा है, कर्नाटक है। ये हमारे हमारे एग्ज़ाम में भी आ सकता है और न्यू education policies से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी हमारे लिए एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और वैसे भी जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट हैं। तो अगर आप जानना चाहते हो इसके बारे में डिटेल में तो हमारे चैनल्स को शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको इसके बारे में कितनी नॉलेज है और नहीं है तो क्या जानना चाहते हो, और अगर आपको कुछ एडवांस नॉलेज है जो कि आप अदर स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना चाहते हो तो वो भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching this video and please share and subscribe my channels.